19 नवंबर 2023 का दिन हर भारतीयों के लिए खास होने वाला है। 12 साल बाद भारतीय cricket team world cup final खेलने जा रही है अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, वो भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। एक और वजह से यह दिन खास होने जा रहा है। इतिहास में पहली बार दुनिया की चौथी सबसे बड़ी वायुसेना, भारतीय वायुसेना की सूर्यकिरण टीम जो है हवाई करतब दिखाने जा रही है। किसी क्रिकेट मैच से ठीक पहले पहली बार भारतीय वायुसेना का जो एम्बेसडर कहे जाने वाला है सूर्यकिरण टीम जो है हवाई करतब दिखाने जा रही है, एरोबेटिक दिखाने जा रही है मैच से ठीक पहले। सूर्यकिरण के नौ जो विमान है, हॉक विमान जो है, वो हवाई करतब दिखाएंगे। ऐसे ऐसे करतब दिखाएंगे जिसे देखकर दर्शकों का उत्साह और रोमांच भर उठेगा। भारतीय क्रिकेट टीम का भी जोश और हाई हो जाएगा। दुनिया में चुनिंदा देश हैं जिनके पास ऐसी एरोबेटिक टीम है। अमेरिका की बात करें, ब्रिटेन की बात करें, फ्रांस की बात करें, तो ऐसे ही देश हैं जिनके पास एरोबेटिक टीम है जो आसमान में हवाई करतब दिखाते हैं। ये आसान नहीं होता है, बहुत ही मुश्किल होता है। इसके लिए सबसे पहली बात होती है कि आपके पास एक अच्छा एयरक्राफ्ट होना चाहिए। उससे भी बड़ी बात, एयरक्राफ्ट को फ्लाई करने वाले पायलट जो है वेल ट्रेंड होने चाहिए। इसमें चूक की गुंजाइश जरा सा भी नहीं होती है, फ्रैक्शन ऑफ एरर बिल्कुल नहीं। एक सेकेंड के अंदर आपको फैसले लेने होते हैं, क्योंकि इतनी तेजी से विमान जो एक दूसरे से क्रॉस करता है वो देखते ही बनता है। और केवल विमान ही क्रॉस नहीं करता है, हवाई करतब नहीं दिखाते, विमान के पीछे से रंगीन धुआं निकलता है जो दर्शकों को बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। भारत की जो सूर्यकिरण टीम जो है उन्नीस सौ छियानवे में इसका गठन किया गया है। देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में ये एयर शो कर चुकी है। और जहां जहां सूर्यकिरण टीम अपना प्रदर्शन करती है वो लोगों का उत्साह जो है देखने को बनता है। लोग देखकर जो इसके प्रदर्शन जो देखकर दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। सूर्यकिरण टीम और भारतीय वायुसेना की बस यही इच्छा है कि भारतीय क्रिकेट टीम जो है वर्ल्ड कप की जो चमचमाती ट्रॉफी है अपने नाम करे, इतिहास में अपना नाम दर्ज कराए।